हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में विजयनगर साम्राज्य के प्रशासन के बारे में अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा वीडियोज को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके। और हम बता देना चाहते हैं कि जो भी हम वीडियो बना रहे हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः वीडियोज को बार-बार ध्यान से देखिएगा, एग्जाम में आपको बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो देखिए, पढ़ते हम विजयनगर साम्राज्य का प्रशासन। और विजयनगर साम्राज्य से पहले ये जो हम वीडियो बना रहे हैं प्रशासन से संबंधित, इससे पहले भी हमने विजयनगर साम्राज्य के बारे में काफी कुछ पढ़ाया है, तो पहले वाले वीडियोस को भी आप अच्छे से पढ़िएगा, आपका टॉपिक कवर होगा, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं विजयनगर साम्राज्य का प्रशासन। विजयनगर साम्राज्य का शासन राजतंत्रात्मक था। राजा को राय कहा जाता था, वह ईश्वर के समतुल्य माना जाता था। इस काल में भी प्राचीन काल की भांति राज्य की सप्तांग विचारधारा पर जोर दिया जाता था। तो देखिएगा, सबसे पहले होता था राजा। प्राचीन भारत के राज्याभिषेक पद्धति के अनुरूप इस काल में राजाओं का भव्य राज्याभिषेक किया जाता था। राजा के चयन में राज्य के मंत्रियों और नायकों की महत्वपूर्ण भूमिका होती थी। राज्याभिषेक के समय विजयनगर नरेश को वैदिक राजाओं की भांति प्रजा पालन और निष्ठा की शपथ लेनी पड़ती थी। अच्युतदेवराय ने अपना राज्याभिषेक तिरुपति मंदिर में संपन्न करवाया था। चोल नरेशों की भांति विजयनगर नरेश भी अपने जीवन काल में ही अपने उत्तराधिकारियों को नामजद कर देते थे। विजयनगर काल में भी दक्षिण भारत की संयुक्त शासक परंपरा का निर्वाह किया गया। युवराज की नियुक्ति के बाद उसका राज्याभिषेक किया जाता था, जिसे युवराज पट्टाभिषेकम कहते थे। इस काल में संरक्षक अर्थात युवराज के अल्पायु होने पर प्रतिशासक की नियुक्ति व्यवस्था साम्राज्य के पतन के लिए बहुत अधिक सीमा तक उत्तरदायी सिद्ध हुई। सम्राट सर्वोच्च न्यायाधीश होता था। विजयनगर शासकों ने धर्म के मामले में धर्मनिरपेक्ष नीति का अनुसरण किया। प्रशासकीय संस्थाओं में राज परिषद राजा की शक्ति पर नियंत्रण का सबसे शक्तिशाली माध्यम थी। इस परिषद के माध्यम से ही राजा शासन करता था और राज्य के समस्त मामलों एवं नीतियों के संबंध में इससे परामर्श लेता था। कृष्णदेवराय ने अपने अनुपम ग्रंथ आमुक्त माल्यद में राजा के आदर्श को बहुत सुंदर ढंग से प्रस्तुत किया है। अपनी प्रजा की सुरक्षा और कल्याण के उद्देश्य को सदैव आगे रखो, तभी देवकी के लोग राजा के कल्याण की कामना करेंगे और राजा का कल्याण तभी होगा जब देश प्रगतिशील और समृद्धशील होगा।
अगला देखिएगा राज परिषद। राज परिषद प्रांतों के नायकों, सामंत शासकों, प्रमुख धर्माचार्यों, राजदूतों को शामिल करके गठित किया गया एक संगठित, एक विशाल संगठन होता था। कृष्णदेवराय और उसके राज दरबार के प्रमुख विद्वान पेड्डाना दोनों ही इस परिषद के सदस्य थे। ठीक है। मंत्री परिषद। मंत्री राज परिषद के बाद केंद्र में मंत्री परिषद होती थी, जिसका प्रमुख अधिकारी प्रधानी या महाप्रधानी होता था। इनकी सभाएं व्यंकट विलास मंडप नामक सभागार में आयोजित की जाती थी। मंत्रियों के चयन में आनुवंशिकता के सिद्धांत का संभवतः है अनुसरण किया जाता था। मंत्री परिषद में संभवतः 20 सदस्य होते थे। मंत्री परिषद के अध्यक्ष को सभानायक कहा जाता था। विद्वान, राजनीति में निपुण, 50 से 70 वर्ष की आयु वाले और स्वस्थ व्यक्तियों को ही इस मंत्री परिषद का सदस्य बनाया जाता था। यह मंत्री परिषद विजयनगर साम्राज्य के संचालन में सबसे महत्वपूर्ण संस्था थी। केंद्र में दंडनायक नामक उच्च अधिकारी भी होते थे। दंडनायक पद बोधक नहीं होता था, वरन विभिन्न अधिकारियों की विशेष श्रेणी को दंडनायक कहा जाता था। दंडनाथ और सायण बुक्का तथा हरिहर द्वितीय दोनों के मंत्री थे। राजा और युवराज के बाद केंद्र का सबसे प्रधान जो मुख्य अधिकारी था वह प्रधानी होता था, जिसकी तुलना हम मराठा कालीन पेशवा से कर सकते हैं। केंद्रीय सचिवालय। सचिवालय में विभागों का बंटवारा किया गया था और इसमें राय सम या सचिव, कर्णिकम अर्थात एकांटेट जैसे अधिकारी होते थे। रायसम राजा के मौखिक आदेशों को लिपि लिपिबद्ध करता था तथा कर्णिकम लेखाधिकारी होता था। विशेष विभागों से संबंधित अधिकारियों या विभाग प्रमुखों के पदों के नाम भिन्न थे, जैसे माननीय प्रधान अर्थात गृह मंत्री, शाही मुद्रा रखने वाला अधिकारी मुद्राकर्ता कहलाता था। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने विजयनगर साम्राज्य के प्रशासन के बारे में जानकारी प्राप्त की। कई बार एग्जाम में बड़ा क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं, तो वीडियो को बार-बार देखें। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।